हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। और आप न्यू हो, पहली बार vocab पढ़ रहे हो, आपको कुछ भी नहीं आता होगा vocab में, फिर भी आप बड़ी आसानी से हमारे क्लास के माध्यम से vocab सीख सकते हो। ऐसा कुछ क्या खास करते हैं हम अपनी क्लास में कि आप vocab एक बार में ही सीख सकते हो। तो हम इसमें यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक, साथ ही साथ यूज करते हैं पिक्चर टेक्निक। मतलब क्या है कि बहुत सारे ऐसे आपको एंटोनिम सिनोनिम्स मिलेंगे जिनको याद करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो मैं क्या करता हूँ, उनके Mnemonics बना देता हूँ। मतलब क्या है कि उनको छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ देता हूँ या कुछ उससे रिलेटेड वर्ड आपको बताता हूँ ताकि आप बड़ी आसानी से चीजों को याद कर लो, ठीक है। और साथ ही साथ हर पिक-, हर कंटेंट के साथ, जैसे कि आपके वन वर्ड हो गया या फिर एंटोसिनो हो गया, तो उनके साथ मैं क्या करता हूँ, एक पिक्चर उसी से रिलेटेड अटैच कर देता हूँ ताकि आप जब पिक्चर देखो तो आपको सारी चीजें आसानी से याद हो जाए, ठीक है। तो इसका फायदा आपको कहाँ मिलेगा, जब आप exam देते रहोगे या मॉक दोगे तो आपके सामने जब वो क्वेश्चन आएगा तो अचानक से स्ट्राइक करेगा कि सर ने मुझे इस इंसिडेंट से ये ईडियम बताया था, इस पिक्चर से मुझे ये Synonyms बताया था, तो आप बड़ी आसानी से उसको आंसर कर पाओगे और अपने नंबर को क्या कर लोगे, तो सिक्योर कर लोगे, ठीक है। तो हम अपने क्लास में सिर्फ vocab की बात नहीं करते, हम अपने क्लास में बात करते हैं english grammar के उस इंपॉर्टेंट रूल की जिससे आपके exam में क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि हर क्लास के एंड में एक क्वेश्चन आंसर सेशन होता है जिसमें मैं क्वेश्चन लाता हूं प्रीवियस ईयर का, जो भी अभी रिसेंट exam खत्म हुए हैं उनके मैं vocab के क्वेश्चन लाता हूं, तो आपका प्रैक्टिस भी हो जाता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन साथ के साथ, ठीक है। और हमारी ये क्लास डेली फाइव पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि क्या कुछ खास है आज के क्लास में, ठीक है। तो क्लास शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि हर क्लास के लास्ट में मैं आपको एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूं जिसको आपको आंसर करने पड़ते हैं एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में। अगर आप उस लिमिटेड टाइम फ्रेम में आंसर करते हो तो मैं आपके कमेंट अगले क्लास में इंक्लूड करता हूं, अन्यथा मैं नहीं कर पाता हूं, लेकिन मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करता हूं। तो अपनी क्वेरी या जो भी चीज आपको पूछनी हो कमेंट में जरूर लिखे, ठीक है। तो लास्ट क्लास के होमवर्क का सही सही आंसर दिया है मधुलिका पाटिल ने, ठीक है। और इन्होंने स्कोर भी शेयर किया है कि इनका स्कोर फोर आउट ऑफ एट आया है, ठीक है। तो आप अपना स्कोर शेयर करना ना भूलें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का पहला वर्ड है डेमोन्स्ट्रेट, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेट मतलब क्या होता है, प्रदर्शित करना, ठीक है। आपको मैं बता दूं इसके लिए हिंट, जैसे कि यहाँ पे इस वर्ड में दिख रहा है डेमन, ठीक है। अगर आपने कोई डेमन पकड़ा या कोई मॉन्स्टर पकड़ा, ठीक है, तो आप क्या करते हो, आपने उसको कैद में रखा तो आप उसको दिखाते हो सबको, ठीक है। एक एग्जीबिशन लगा के एग्जीबिट करते हो उसको कि देखो देखो मैंने इस मॉन्स्टर को पकड़ा है, इस डेमन को पकड़ा है, ठीक है। आप उसको डिस्प्ले करते हो, शो करते हो, ठीक है।
तो याद रखना है डेमोन्स्ट्रेट में ही उसका नाम छुपा कि अगर आपने डेमन पकड़ा तो आप उसको क्या करोगे, दिखाओगे, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स क्या क्या हो जाएंगे, शो, एग्जिबिट, डिस्प्ले, ठीक है। तो आप कोई भी अच्छा कार्य करते हो तो उसको आप सबको दिखाते हो, कुछ अचीव करते हो तो वो भी आप किसी को दिखाते हो, ठीक है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो आपने कुछ ऐसा कर दिया जिसको आपको छुपाना पड़ रहा है, हाइड करना पड़ रहा है, कंसील करना पड़ रहा है, ठीक है। तो इसके Antonyms क्या हो जाएगा, हाइड एंड कंसील। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिनायल। डिनायल मतलब होता है इनकार करना, ठीक है। तो आप इनकार कैसे करते हो, आप रिजेक्ट कर देते हो चीजों को, फिर भी इनकार कर देते हो, या नेगेशन करते हो कि नहीं नहीं ये चीज नहीं है, ऐसा नहीं, मैं नहीं कर, कर किया है ये चीज, ठीक है, तो आप इनकार करते हो। तो डिनायल मतलब क्या होता है, इनकार। बात कर ले इसके Synonyms की तो क्या हो जाएगा, डिसमिसल, रिजेक्शन, नेगेशन, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Synonyms हो जाएंगे, ठीक है। जैसे ये बंदा क्या करा, इनकार करा कि नहीं ये काम मेरे बस की नहीं है, मैं नहीं कर सकता, जाओ आप किसी और से करवा लो, ठीक है। या किसी की शिकायत करो, सामने वाला कान बंद करा कि नहीं मैं अब और नहीं सुन सकती, तो इनकार करो, ठीक है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या होगा कि आप इनकार कर रहे हो तो किसी चीज को मान लोगे, ठीक है, उसको अप्रूव कर दोगे या उस चीज को सैंक्शन कर दोगे। तो इसके Antonyms क्या क्या हो जाएंगे, अप्रूवल, सैंक्शन, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Antonyms हो जाएंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेनोमेंट। डेनोमेंट मतलब क्या होता है, उपसंहार, ठीक है। डेनोमेंट भी एक वर्ड है और सेम वर्ड इसी का आप Synonyms बोलो डेनाउंसमेंट भी होता है, उसका भी मतलब क्या होता है, उपसंहार करना, ठीक है। किसी को उपसंहार करना मतलब क्या करते हो आप, उस चीज को क्रिटिसाइज करते हो, कंडेम करते हो, ठीक है। तो इसके Synonyms क्या हो जाएंगे, कंडेम, क्रिटिसाइज, कंक्लूजन, आउटकम, ठीक। जैसे कि आप इस पिक्चर से देख पा रहे हो कि केएफसी हो गया, तो क्या करते हैं उसको डेनाउंस, मतलब अनाउंस करते हैं बैड थिंग्स के बारे में, ठीक है। मतलब उसको क्या करते हैं, उपसंहार करते हैं। कोई भी पेरेंट्स नहीं चाहते कि उनका बच्चा फास्ट फूड खाए और बीमार पड़ जाए या महंगे रेस्टोरेंट में जाके डेली के डेली खाए और फैट को घर लाए, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, उस चीज का उपसंहार करते हैं, उसको क्रिटिसाइज करते हैं कि नहीं नहीं ये चीज नहीं करना है। तो डेनाउंस में ही उसका वर्ड सुना है कि अनाउंस समथिंग बैड, मतलब जो चीज बैड होगा उसको अनाउंस करोगे तो आप क्या करोगे, उसको क्रिटिसाइज करोगे, उपसंहार करोगे। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, बिगिनिंग, ओपनिंग, ठीक है। आप किसी चीज को शुरू कर रहे हो या उस चीज की ओपनिंग कर रहे हो, ठीक है, तो आप उसको क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आप उसके अगेंस्ट नहीं हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिनाई। डिनाई मतलब क्या होता है, इनकार करना, ठीक है। ये वर्ड आपने बहुत जगह पढ़ा होगा, बहुत बार पढ़ा होगा, तो ये तो आपको याद ही होगा, ठीक है। तो इसको बोल सकते हैं रिफ्यूज, रेनाउंस, नेगेट, ये सब क्या है, इसके Synonyms हैं, ठीक है। जैसे कि आप किसी से गुस्सा हो, अपने बॉयफ्रेंड से गुस्सा हो, अगर उसका फोन आता है, कोई आपको दे आपकी फ्रेंड कि लो लो उससे बात कर लो, तो क्या कर दे, तो आप इनकार कर देते हो, नहीं नहीं मुझे अभी उससे बात नहीं करना। आपकी बॉयफ्रेंड हो या आपकी कोई गर्लफ्रेंड हो, आपका जब उससे झगड़ा हो जाता है तो आप उनसे बात करने से मना कर देते हो, रिफ्यूज कर देते हो, ठीक है, डिनाई कर देते हो।
बात कर ले इसके Antonyms की तो क्या हो जाएगा, अलाउ, ठीक है, अलाउ कर देते हो कि नहीं नहीं आ जाओ, अनुमति दे देते हो, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिपिक्ट। डिपिक्ट मतलब क्या होता है, वर्णन करना, ठीक है। तो आप किसी का वर्णन कैसे कर सकते हो, तो उसको कैरेक्टराइज कर दो, ठीक है, उसका पोर्ट्रे बना के आप क्या कर सकते हो, उसको डिपिक्ट कर दो, उसका वर्णन करते हो, ठीक है, उसके बारे में कुछ बताते हो तो क्या करते हो, डिस्क्राइब करते हो, ठीक है। तो डिपिक्ट के Synonyms क्या क्या हो जाएंगे, कैरेक्टराइज, ठीक है, पोर्ट्रे या डिस्क्राइब, ये सब क्या है इसके Synonyms, ठीक है। जैसे कि अगर आपको बच्चों को कहानी सुनाना है, ठीक है, तो आप क्या करते हो कि एक कैरेक्टर बना देते हो कि जैसे कि एक हाथी थी, एक चींटी थी, तो हाथी चींटी एक कैरेक्टर होता है क्योंकि उसमें वो बोलता है, ठीक है, जो रियल लाइफ में नहीं है, तो आप उसका कैरेक्टर बना के कैरेक्टराइज करते हो, उसका वर्णन करते हो, ठीक है। या पोर्ट्रे बनाते हो, अगर आप माहिर हो पपेट शो वाले में, तो उसका एक पोर्ट्रे बना के भी आप उसको कन्वे करते हो, ठीक है, उस चीज को डिस्क्राइब करते हो। बात कर ली इसके Antonyms की, तो आप किसी चीज का वर्णन नहीं करना चाहते हो उसको क्या करोगे, छिपा दोगे, हाइड कर दोगे, कंसील कर दोगे। तो Antonyms क्या हो जाएंगे, हाइड, कंसील, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन है, ठीक है। लास्ट क्लास में मैंने आपसे यही पूछा था कि अपोज टू ग्रेट और सडन चेंज उसको क्या कहते हैं, कि जो भी अगर सडन चेंज आ रहा है उसको क्या करे, अपोज कर दे, या कोई ज्यादा बड़ा चेंज आता है तो उसको अपोज कर देता है, ठीक है। अगर अचानक से कोई चेंज आ जाए जो कि आपके लिए बहुत बड़ा हो, ठीक है, तो आप क्या करते हो, उसको अपोज करते हो, उसको क्या बोलते हैं, कंजर्वेटिव, रूढ़िवादी या अपरिवर्तनवादी, जो अपने आप में परिवर्तन नहीं चाहता हो, ठीक है। जैसे कि आप मान लो किसी विलेज गर्ल को, ठीक है, आप विदेश में ले जाओ, वहां पे कहो कि वेस्टर्न कल्चर में अचानक से ढल जाओ, एक ही बार ढल जाए, तो उस चीज को क्या करोगे, अपोज करेगी क्योंकि नहीं नहीं मेरे से ऐसे नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आप ये मूवी देखा होगा आपने, ठीक है, ये कैसे ये गांव से जाती है, ये शहर की रहती है, तो वहां जाती है तो अपने आप को क्या करती है, ढालना नहीं चाहती है कि उस माहौल में मैं ना ढलूं, तो ये क्या हो रहती है, कंजर्वेटिव होती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंसोल। कंसोल मतलब क्या होता है, सांत्वना देना, ठीक है। किसी को सांत्वना कैसे देते हो, comfort someone at a time of grief और डिसअपॉइंटमेंट, ठीक है। तो क्या होता है कि आप किसी को कंफर्ट करते हो, ठीक है, किसी को कहते हो नहीं अब सारी चीज अच्छी हो जाएगी, जब वो क्या हो बहुत ही दुख में होता है या क्या हो उदास होता है, तो आप उसको सांत्वना देते हो कि नहीं समय है गुजर जाएगा, अच्छे समय भी आएंगे, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं कंसोल, ठीक है। ऐसे ही आप हाथ पकड़ते हो फिर कहते हो कि नहीं नहीं बुरा वक्त है गुजर जाएगा, अच्छे वक्त भी आएंगे, तो आप उनको क्या देते हो, सांत्वना देते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर ले।
नेक्स्ट है कंसलेशन। कंसलेशन मतलब क्या होता है? नक्षत्र, ठीक है। A group of stars that forms a shape in sky and has a name. तो कंसलेशन किसे बोलते हैं? ग्रुप ऑफ स्टार को बोलते हैं, जिनका एक खास शेप होगा, उनका कुछ खास नेम होगा, ठीक है। जैसे आप देख पा रहे होंगे ये लिब्रा शेप है, ठीक है, ऐसे स्टार फॉर्म करके एक शेप बनाता है, इसको लिब्रा कहते हैं। ऐसा शेप बनाता है उसको कैंसर कहते हैं, ठीक है, इसको पाइसेस कहते हैं, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ शेप्स बनते हैं, ठीक है। तो उन्हीं के कलेक्शन ग्रुप ऑफ स्टार्स को ही बोलते हैं कि जो एक शेप बनाए उनका कुछ नाम हो, उन्हीं को बोलते हैं कंस्टलेशन, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंस्टरनेशन। कंस्टरनेशन मतलब क्या होता है? घबराहट, ठीक है। कंस्टरनेशन से आप ऐसे ही रिलेट कर लो कंस्टिपेशन, ठीक है। अगर आपको कंस्टिपेशन हो जाए, कब्ज हो जाए, तो आपके अंदर घबराहट महसूस होती है, क्योंकि आप फ्रेश फ्रेश फील नहीं करते हो, ठीक है। तो कंस्टरनेशन मतलब भी क्या होता है? घबराहट होता है, ठीक है। स्टेट ऑफ एंजाइटी और डिसमे कॉजिंग मेंटल कंफ्यूजन, ठीक है। तो एंजाइटी होता है, आप बहुत परेशान होते हो, सोच नहीं पाते हो कि क्या करना है नहीं करना है, तो आपको घबराहट सी हो जाती है, ठीक है। आप मेंटल कंफ्यूजन में चले जाते हो, ठीक है, आपको एंजाइटी हो जाती है, आप डिस्ट्रेस हो जाते हो, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे फिगर से कि गब्बर जो विलन है इंडियन मूवीज में, ठीक है, तो आपको पता होगा बचपन में डराते थे कि गब्बर आ जाएगा, सो जाओ वरना गब्बर आ जाएगा। तो गब्बर से क्या होता था, डर लगता था, तो डर जब डर लगेगा तो घबराहट आ जाती कि भागो भागो गब्बर आ गया, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे इस बिल्ली को कह रहा है कि भागो गब्बर आ रहा है, तो गब्बर आएगा तो क्या होगा, घबराहट आएगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंस्ट्रेंड। कंस्ट्रेंड मतलब क्या होता है, विवश किया हुआ, किसी को आप विवश कर देते हो, ठीक है। इम्पोज अ रिस्ट्रिक्शन हो, ठीक है। तो किसी को विवश कैसे कर सकते हो, उस पर रिस्ट्रिक्शन डाल दो तो वो क्या हो जाता है, विवश हो जाता है। आप किसी को रिस्ट्रिक्शन डाल देते हो कि तुम्हें ये चीज नहीं करनी, जैसे कि आप पेरेंट्स हो, बच्चों पे रिस्ट्रिक्शन डाल देते हो कि आठ बजे नौ बजे के बाद आपको घर से बाहर नहीं जाना है, तो वो विवश हो जाते हैं कि इसके बाद हम घर से बाहर नहीं जा सकते। या फिर आप स्टूडेंट हो, आपके मम्मी पापा बोलते हैं कि नहीं आपको पढ़ना ही पढ़ना है, आप इससे आगे नहीं स्किप कर सकते हो, दस बजे तक पढ़ना ही, तो आप क्या हो जाते हो, विवश हो जाते हो कि मुझे दस बजे तक पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेज का सेशन है, ठीक है। तो आज का पहला इडियम है ब्रोक डाउन, ठीक है। अगर कोई भी चीज टूट जाता है तो उसी को बोलते हैं ब्रोक डाउन, ठीक है। अगर टूटेगा तो चीज नीचे ही गिरता है। मान लो कि ये पेन है, ऐसे मैंने पकड़ा, ये यहाँ से टूट जाएगा तो क्या होगा, नीचे गिरेगा, ठीक है। तो कोई भी चीज ब्रोक होता है, डाउन मतलब टूट जाना, ठीक है। वेप्ट बिटरली या क्राइड, ठीक है। अगर टूट जाता है तो लोग क्या करते हैं, चिल्लाते हैं, ओह शिट ये टूट गया, या क्या करते हैं, रोते भी लगते हैं, ठीक है। तो ब्रेकअप का भी सेंस आता है, ठीक है। ब्रेकअप, ब्रोक डाउन, सारे का मतलब ही होता है कुछ बुरा हो जाना, टूट जाना, ठीक है। जैसे देख पा रहे हो कि गाड़ी क्या होता है, फेल हो जाता है, तो उसको ही बोलते हैं ब्रोक डाउन, मतलब टूट जाता है, कुछ कोई चीज टूट जाती है तो वो क्या होता है, रुक जाता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है ब्रोक ऑफ, मतलब क्या है, अचानक रुक जाना, ठीक है। कोई भी चीज ब्रोक ऑफ मतलब अचानक रुक जाता है तब बोलते हैं, ठीक है, सडनली स्टॉप, ठीक है। ब्रोक ऑफ मतलब याद रखना अचानक रुक जाना, ठीक है। तो जैसा कि होता है कि आप कुछ कहते रहते हो, किसी की शिकायत अपने दोस्तों के साथ उसकी चुगली करते रहते हो, शिकायत बताते करते रहते हो, ठीक है। अचानक आपका दोस्त आ जाए तो क्या होता है, आप बीच में रुक जाते हो, ठीक है, अचानक से रुक जाते हो कि नहीं नहीं अब शिकायत नहीं करनी है इसकी, सामने आ चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्रोक प्रिस्कन्स हेड, मतलब क्या है, खराब व्याकरण का उपयोग करना, ठीक है, टू यूज बैड ग्रामर, ठीक है। अगर आप बैड ग्रामर का यूज करते हो तो कह सकते हो ब्रोक प्रिस्कन्स हेड, मतलब खराब व्याकरण का उपयोग करना, ठीक है। तो क्या होता है कि जब आप घबराहट में हो, आपको अचानक से बोल दिया जाए कि जाओ इस टॉपिक पे स्पीच दे आओ, ठीक है, अगर आप घबरा जाते हो तो क्या करते हो, आप ग्रामर का उपयोग सही सही नहीं करते हो, यूज करते हो बैड ग्रामर का, ठीक है। तो इसी को बोलेंगे ब्रोक प्रिस्कन्स हेड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आपने किसी का हेड तोड़ दिया मतलब क्या हुआ, बिगाड़ दिया चीजों को, ठीक है। तो यहाँ पे वो चीज क्या है, ग्रामर है। आप ग्रामर को बिगाड़ रहे हो मतलब बुरा व्याकरण यूज कर रहे हो, खराब व्याकरण यूज कर रहे हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्रोकअप, मतलब क्या है, संबंध तोड़ना, डिसबैंडेड इटसेल्फ। आप किसी से संबंध तोड़ लेते हो, ठीक है, इसी को बोलते हैं ब्रेकअप, ब्रोकअप, मतलब किसी से संबंध तोड़ना, ठीक है। देख पा रहे होंगे आप फिगर से, ये समझाने की जरूरत नहीं है, आप सभी को इस चीज के बारे में अच्छे से पता होगा, आप सब तो इस चीज में माहिर होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्रोकन रीड, मतलब क्या होता है, विफल समर्थन, ठीक। आप रीड से याद रखो, रीढ़ की हड्डी, ठीक है, इसको आप हिंदी में ऐसे रीड रखो, ठीक है, रीढ़ की हड्डी होती है ना, रीढ़ की हड्डी, ठीक है, जो आपका स्पाइन होता है, अगर वो टूट जाए तो क्या होता है, आप सपोर्ट नहीं कर पाते किसी भी चीज को, सपोर्ट फेल हो जाता है, आप गिर जाओगे, आप ठीक से बैठ नहीं पाओगे, ठीक से खड़े नहीं हो पाओगे, ठीक है। तो ब्रोकन रीढ़, जिसकी रीढ़ ही टूट गई, मतलब क्या है, सपोर्ट उसका जो था वो फेल हो गया, मतलब विफल समर्थन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स का सेशन है, जिसको हम बोलते हैं भानुमति का पिटारा, ठीक है। जैसे की लेके जाते हैं और इस बॉक्स में इंसर्ट करते हैं तो ये कुछ ऐसे ओपन होता है, ठीक है। तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे साथ न्यू जुड़े होंगे तो आपको नहीं पता होगा, लेकिन जो लोग पुराने हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे उन्हें पता है कि जब पेंडोरा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से कोई बीमारी नहीं निकलती, उसमें से बहुत ही खास चीज निकलती है जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी है, ठीक है। तो क्या निकलता है, तो हंड्रेड गोल्डन रूल्स किस चीज के, तो english grammar के। इसका यूज कहाँ पे है, तो इसका यूज आता है एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के जो भी क्वेश्चन होते हैं उनको सही करने के लिए। और मोस्टली आपके ग्रामर पोर्शन में सेंटेंस इंप्रूवमेंट या एरर डिटेक्शन भी आता है। और फिलर वाले आते हैं तो उसमें मोस्टली आपको vocab ही पूछे जाते हैं, ठीक है।
तो एक साथ हम 100 रूल तो डिस्कस कर नहीं सकते, क्लास लंबी हो जाएगी और आपके लिए समझना भी हेक्टिक हो जाएगा, क्योंकि आप हर रूल के साथ अगर 10-10 क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करते हो तो बहुत ज्यादा क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना पड़ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ कि अपने हर क्लास के साथ आपको एक एक रूल बताता चलता हूँ, ताकि आप उस पर 10, 20, 25 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, ताकि वो रूल आपके दिमाग में फिट बैठ जाए और आप exam में उस चीज को गलत करके ना आओ, ठीक है। तो अभी तक हमारी 54 रूल ऑलरेडी हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखी तो मैं सजेस्ट करूंगा इस वीडियो के एंड होने के बाद Playlist से जाके सारे वीडियो को चेक करें, हर के साथ आपको एक एक रूल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आज का रूल कह रहा है कि two means more than required, ठीक है। टी डबल ओ टू जब लिखते हो तो इसका मतलब होता है कि जितना आपको रिक्वायर्ड है उससे ज्यादा है, ठीक है। और ये चीज हमेशा अनप्लीजेंट चीज के साथ ही लगेगी, जहां पे भी अनप्लीजेंट दुखद वाली घटना हो, ठीक है, जो अनप्लीजेंट चीज होगी उनके साथ ही आप टी डबल ओ टू का यूज करोगे, ठीक है। जो चीज हैप्पी होगी, ठीक है, जो एडजेक्टिव आपकी हैप्पीनेस बता रही होगी उसके साथ आप नहीं करोगे, अनप्लीजेंट एडजेक्टिव के साथ ही टी डबल ओ टू का यूज होता है, ठीक है। जैसे आप ऐसे यूज नहीं कर सकते, too glad, too happy, too pleasant, too healthy, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, आप ऐसे यूज नहीं कर सकते, ठीक है। आइए एग्जांपल से समझते हैं, ठीक है। I am too glad to meet you, ठीक है। तो ग्लैड क्या है, पॉजिटिव वर्ड है, ठीक है, इसमें कोई भी अनप्लीजेंट चीज नहीं दिख रही है, तो यहाँ पे हम टी डबल ओ टू का यूज नहीं करेंगे। तो क्या यूज करेंगे, वेरी का यूज करेंगे। तो I am very glad to meet you, ये हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन है, ठीक है। तो 19 जुलाई के हमने शिफ्ट सेकंड की बात कर ली थी, आज हम बात करेंगे 19 जुलाई के शिफ्ट थर्ड की, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन है कि आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम है टू गो टू डॉग्स। चार ऑप्शन है, to win support, to win a race, to become worse, to stand on guard, ठीक है। फटाक से आंसर करना, बहुत बार ये ईडियम हो चुका है और बहुत ही इजी ईडियम। अगर आप कुत्ते के पास जाते हो, ठीक है, आपने देखा होगा गली के कुत्ते की उनकी जिंदगी क्या होती है, बहुत ही बद से बदतर होती है, ठीक है। कहीं रोड पे चल रहे हैं एक्सीडेंट हो जाता है, कोई उन्हें पूछने वाला नहीं होता है गली में, ठीक है। तो इस ईडियम का सही मतलब क्या होगा, टू गो टू डॉग्स मतलब क्या होगा, टू बिकम वर्स, ठीक है। तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Synonyms बताना है एडामेंट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, फ्लेक्सिबल, एडेप्टेबल, स्टबर्न, सॉफ्ट। फटाक से आंसर करना। एडामेंट मतलब जो चीज फर्म हो जाए, मतलब जो चीज अडिग होती है, ठीक है, वो क्या हो जाता है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। I hope आप सभी लोगों ने सही सही Synonyms बता दिए। तो वो जिद्दी हो जाता है, ठीक है। तो एडामेंट का जो सही Synonyms होगा वो क्या होगा, स्टबर्न, ठीक है। जो अडिग हो जाता है वो क्या अपनी बात पे अडिग होगा तो क्या होगा, जिद्दी होगा, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो फर्म, ठीक है, फिल्म हो जाएगा इसके सिनोनिम्स, और क्या हो जाएगा हेफ्टी, ये सब मैं आपको पहले भी बता रखा हूं। फ्लेक्सिबल मतलब क्या होता है, लचीला, ठीक है, आप बोल सकते हो इलास्टिक बोल सकते हो, स्प्रिंगी बोल सकते हो, क्योंकि स्प्रिंग क्या होता है, लचीला होता है, ठीक है, तो स्प्रिंजी भी बोल सकते हो। ठीक। एडेप्टेबल मतलब क्या होता है कि जो क्या हो अनुकूल हो जाए, अनुकूलनीय, ठीक है, जो चेंज, जो भी चेंज होना होता है उसके प्रति अनुकूल हो, ठीक है, चेंजेबल बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। सॉफ्ट मतलब क्या होता है, कोमल, मुलायम, ठीक है, ये मैं आपको पहले भी करवा रखा हूं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। ग्रुप ऑफ वर्ड क्या है, copying someone else work and trying to submit as your own, ठीक है। चार ऑप्शन है, सिनेसिज्म, अल्ट्रुइज्म, हुलीगैनिज्म या प्लेगरिज्म। फटाक से आंसर करना, इसको साहित्यिक चोर बोलते हैं, ठीक है। चलिए फटाक से आंसर करना, मैंने हिंट भी दे दिया। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर, प्लेगरिज्म, ठीक है, इसको ही बोलते हैं साहित्यिक चोर, जो कि साहित्य की क्या करे, चोरी करे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है इस वर्ड के लिए। वर्ड क्या है, एब्सर्ड, ठीक है, बहुत ही इजी वर्ड है, चार ऑप्शन है, रियलिस्टिक, ईरी, ऑड, ऑर्डिनरी। फटाक से आंसर करना। एब्सर्ड मतलब क्या होता है, बेतुका, ठीक है, इरेलेवेंट, ठीक है, कोई भी चीज बेतुका होगा तो क्या होगा, इरेलेवेंट होगा, ठीक है, इनकोहेरेंट होगा, ये सब मैं आपको करवा रखा हूँ, ठीक है, इनकोहेरेंट, इरेलेवेंट, ठीक है। एक वर्ड जो नहीं करवाया था वो करवाता हूँ, एमिस, ठीक है, ठीक, एमिस भी क्या होते हैं, इसके Synonyms होते हैं। तो इसका करेक्ट Antonyms क्या हो जाएगा, जो चीज क्या हो, रियलिस्टिक, ठीक, रियलिस्टिक मतलब क्या होता है, वास्तविक, ठीक है, जो चीज वास्तविक हो। ईरी मतलब क्या होता है, ईरी मतलब होता है भयानक, ठीक है, वर्ड भी आपको दिख रहा है ईरी, ईरी जो चीज भयानक होगा तो क्या होगा, टेरेबल होगा, ऑफुल होगा, डायर होगा, ये सब मैं आपको पहले भी करवा रखा हूँ, ठीक है, एक बार और लिख देता हूँ डायर, ठीक है। और मतलब एक तो होता है विषम जो आप मैथ में पढ़ते हो, और एक होता है विचित्र, ठीक है, जो कि ऑर्डिनरी नहीं हो, ठीक है, ऑर्डिनरी उसका क्या होता है, Antonyms होता है। तो ऑड मतलब क्या होता है, विचित्र, ठीक है। तो विचित्र के लिए मैंने आपको बता रखा है, पहले भी बताया, बिजार बोलते हैं, पोलैंड बोलते हैं, ठीक है, एक लिख देता हूँ पोलैंड, क्वेलेंट, ठीक है। बिजार आपको मैं बता ही रखा हूं, बहुत बार बता रखा हूं, ठीक है। ऑर्डिनरी मतलब क्या होता है? मामूली, जो साधारण हो, ठीक है, नॉर्मल हो, जनरल हो, कॉमन हो, ठीक है, वही होता है ऑर्डिनरी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, गवर्नमेंट गवर्न्ड बाय वेल्थ, ठीक है। चार option, theocracy, autocracy, democracy, plutocracy. फटाक से आंसर करना बहुत ही ईजी है, बहुत बार प्रीवियस ईयर में आ चुका है ये। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो क्या होगा? प्लूटोक्रेसी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है क्लैंडेस्टाइन का, ठीक है। चार ऑप्शन है, स्नीकी, प्राइवेट, इलिसिट, नोन, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो क्लैंडेस्टाइन मतलब क्या होता है? गुप्त, जो चीज छुपा हो, सीक्रेट हो, ठीक है। गुप्त है तो सीक्रेट भी बोल सकते हो, ठीक है। और जो छुपा होता है तो लैटेंट हीट भी आपने पढ़ा हो, तो लैटेंट भी इसके क्या होते हैं? सिनोनिम्स ही होते हैं। और एक और बताया था आपको अल्टेरियर, ठीक है, आपको मैंने ये वर्ड पढ़ा रखा है एक बार, ठीक है, अल्टेरियर होता है। तो बात कर ली इसके एंटोनिम्स की, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट एंटोनिम्स होगा वो क्या हो जाएगा? नोन, जो चीज आपकी जानकारी में हो, जो चीज छिपा ना हो, ठीक है। बात कर ले स्नीकी मतलब क्या होता है? डरपोक, ठीक है। स्नीकी एक छुप छुप के देख रहा है, मतलब क्या है? डरपोक है, ठीक है, टिमिड है, मीक है। प्राइवेट मतलब क्या होता है? आपका जो निजी है, पर्सनल चीज होता है, पर्सनल हो गया, ठीक है। तो बात कर ले इलिसिट की, तो इलिसिट मतलब क्या होता है? अवैध, इलीगल हो गया, अनलॉफुल हो गया, जो लॉ के विरुद्ध हो, ठीक है। नोन मतलब क्या होता है? जो चीज आपको ज्ञात हो, जिसकी आपको जानकारी हो, ठीक है, जो चीज हिडन ना हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है रैंडमली का, आज का इजी पीजी वर्ड है, ठीक है। चार ऑप्शन है, सिस्टमेटिकली, कैजुअली, इंसिडेंटली, अनविलिंगली, ठीक है। फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? सिस्टमेटिकली, ठीक है। रैंडमली मतलब क्या होता है? जो चीज अनियमित हो, इरेगुलर हो, एबनॉर्मल हो, ठीक है, जो एक ऑर्डर में नहीं हो, ठीक है। सिस्टमेटिकली मतलब क्या होता है? व्यवस्थित, क्या हो, सीरियली हो या प्लेस इन ऑर्डर हो, ठीक है। आप किसी चीज को ऑर्डर बाय ऑर्डर लगाते हो, उसी को बोलते हैं सिस्टमेटिकली, ठीक है, बोलते हो ना ऑर्डर बाय, ठीक।
बात कर ले कैजुअली, ठीक है, कैजुअली का ही सिनोनिम्स क्या है, इंसिडेंटली, मतलब संयोग से हो जाना, कोई भी चीज जानबूझ के नहीं करता, संयोग से हो जाता, बाई चांस हो जाता है, ठीक है, आप बोलते भी हो बाई चांस, ठीक है, तो ये भी क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है, बाई चांस। अनविलिंगली मतलब क्या होता है, अनजाने में, आप जानबूझ के नहीं करना चाहते हो, ठीक है, ये भी अगर एक तरह से देखो तो इसके सिनोनिम्स ही है, क्योंकि आप अनजाने में करते हो, जानबूझ के चीजें नहीं करते हो, तो अनविलिंगली आप करना नहीं चाहते लेकिन आपसे अनजाने में हो जाती है चीजें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है ऑथेंटिक का, ये भी आज का सरल वर्ड है, ठीक है। चार ऑप्शन है, फॉल्स, करप्ट, डाउटफुल, जेन्युइन। इसके लिए दो से तीन सेकंड काफी थे, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो ऑथेंटिक मतलब क्या होता है, प्रमाणिक, जो चीज का प्रमाण हो, तो क्या हो, चीज जेन्युइन हो, रियल हो, ठीक है, रिलायबल हो। फॉल्स मतलब क्या होता है, झूठा, ठीक है, जो चीज झूठा हो, रॉन्ग हो, गलत हो, इनकरेक्ट क्या हो, इनकरेक्ट हो। करप्ट मतलब क्या होता है, भ्रष्ट हो जाना, ठीक है, आपको पता है करप्ट मतलब क्या होता है, इंपेयर्ड बोल सकते हो, प्रोफेन बोल सकते हो, ठीक है, प्रोफेन, ठीक है। डाउटफुल मैंने आपको कल भी बताया था, उससे प्रीवियस क्लास में भी बताया था, मतलब क्या होता है, सं-, संदेह हो जाता है, आप उस पर डाउट करते हो तो सस्पेक्ट करते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए वन वर्ड बताना है, easily spread from one person to another, specially disease, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, देख पा रहे होगे आप, मैंने पिक्चर भी डाल दिया आपके हिंट के लिए। तो कब से कब तक करना है, क्लास एंड होने के बाद 5:30 पीएम से लेके सेम डे 10 पीएम तक आपको आंसर करने हैं, ठीक है। और आपको ये भी बताना है कि आपके कितने मार्क्स आए हैं 8 आउट ऑफ, ठीक है, कि आपके कितने मार्क्स आए हैं 8 आउट ऑफ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल पे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।